हेलो गाइस, मेरा नाम है Suman, Suman technology YouTube channel पे आप लोगों को स्वागत करता हूँ, सभी लोगों को वेलकम करता हूँ आज की इस न्यू वीडियो पे। गाइस आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ, आपके पास कंप्यूटर laptop जरूर होंगे, ऐसे में आप इस्तेमाल करते होंगे, कभी कभार आप इंपॉर्टेंट काम करते रहते हो तो बीच बीच में कभी कभार क्रैश हो जाते हैं, आपका जो विंडोज़ है वो क्रैश हो जाते हैं, जिस वजह से गाइस आपका काफ़ी मतलब समय वेस्ट होता है, साथ में गाइस आप परेशान भी हो जाते हो। इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करें, तो गाइस आज की इस वीडियो में यही सब जानकारी आप लोगों को देने वाला हूँ। अगर गाइस आप लोगों को ये सब जानना है तो फिर इस वीडियो को गाइस आपको लास्ट तक देखना होगा, तभी गाइस आप लोग जान पाएंगे computer crashing होने के बाद, मतलब क्रैश होने के बाद किस तरह से इस प्रॉब्लम को फिक्स किया जाए। तो फिर चलिए गाइस अभी वीडियो को शुरू करते हैं। गाइस वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी गुजारिश है, चैनल पे अगर न्यू है चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को ऑन करके ऑल पे क्लिक करें, क्योंकि गाइस मैं टेक्नोलॉजी से रिलेटेड कंटेंट हमेशा आप लोगों के लिए लाते रहता हूँ। ऐसे में गाइस अगर आप लोग सब्सक्राइब करेंगे तो आपको कुछ ना कुछ सीख मिलते रहेंगे। तो फिर चलिए गाइस अभी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस मैं कहना चाहता हूँ, आपके पास जो कंप्यूटर है, जो laptop है गाइस, उसमें कभी कभार क्या हो जाता है, आप देर से फॉर्मेट करते हो, देर से विंडोज़ इंस्टॉल करते हो, कभी कभार क्या होते हैं आपका जो विंडोज़ होते हैं काफ़ी पुराने होते हैं, काफ़ी दिनों से आपने फॉर्मेट किए हो, इंस्टॉल किए हो, यूज़ कर रहे हो, इस्तेमाल कर रहे हो, तो ऐसे में गाइस आपको कभी कभार फॉर्मेट भी करना चाहिए, नया विंडोज़ इंस्टॉल भी करना चाहिए, जिस वजह से गाइस यार ये सब प्रॉब्लम होते हैं। ठीक है, आपके पास एक अच्छा एंटीवायरस भी होना चाहिए ताकि आपकी प्रॉब्लम में कोई वायरस वगैरह का प्रॉब्लम ना हो। तो ऐसे में गाइस अगर आप एंटीवायरस का इस्तेमाल करेंगे तो शायद आपके साथ ये सब प्रॉब्लम ना हो, थोड़ा कम हो प्रॉब्लम। तो इसलिए गाइस एंटीवायरस एक रखिए अपनी पीसी में इंस्टॉल करके, ताकि आपके साथ प्रॉब्लम ना हो। और साथ में गाइस ये भी कहना चाहता हूँ, जब गाइस आप लोग अपने कंप्यूटर को इस्तेमाल करते हो तब गाइस यार आप लोग करते रहते हो काम, आपको पता नहीं होता क्रैश होने वाले, अचानक से हो जाते क्रैश। जैसे कि गाइस मैं आपको स्क्रीन पे दिखाना चाहता हूँ क्रैशिंग होने के बाद किस तरह का स्क्रीन होते हैं laptop का या फिर कंप्यूटर का। जैसे कि गाइस आप स्क्रीन पे देख पाएंगे, मैं आपको दिखा रहा हूँ, आप देखिए गाइस मेरे साथ भी ये प्रॉब्लम हुआ है, कल आपके साथ भी ये प्रॉब्लम हो सकते हैं। ओके, तो इस प्रॉब्लम को मैंने किस तरह से फिक्स किया है, आप लोग किस तरह से इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हो, वही गाइस आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ। अगर गाइस आप लोग इस प्रॉब्लम को फिक्स करना चाहते हो तो सबसे पहले गाइस मैं एक चीज़ कहना चाहता हूँ, आप अपने कंप्यूटर या फिर laptop को एक बार सबसे पहले फॉर्मेट कीजिए, नया विंडोज़ इंस्टॉल कीजिए, ताकि गाइस आपका जो क्रैशिंग प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाए। ठीक है, लेकिन एक बात मैं कहना चाहता हूँ, अगर आपकी कंप्यूटर अभी अभी क्रैश हुआ है, अभी अभी जस्ट हुआ है, तो ऐसे में गाइस आप क्या कर सकते हो, अपने कंप्यूटर को रिस्टार्ट कीजिए, उसके बाद गाइस आप चला पाएंगे, इस्तेमाल कर पाएंगे कुछ टाइम के लिए। उसके बाद गाइस फिर से वही प्रॉब्लम आ जाएगा क्रैशिंग का। जब गाइस आपकी कंप्यूटर laptop में क्रैशिंग का प्रॉब्लम आएंगे तभी गाइस आप क्या करेंगे, कंप्यूटर को रिस्टार्ट करेंगे, आपका जो प्रॉब्लम होगा फिक्स हो जाएगा कुछ टाइम के लिए, हालांकि लेकिन बार बार ये प्रॉब्लम देते ही रहेगा जब तक गाइस आप लोग अपने कंप्यूटर में नया विंडोज़ इंस्टॉल नहीं करेंगे फॉर्मेट करके। तो इसलिए गाइस कभी कभार आपको कंप्यूटर को फॉर्मेट करना चाहिए, नया इंस्टॉल करना चाहिए विंडोज़, और एक अच्छा एंटीवायरस रखना चाहिए, ताकि गाइस आपकी कंप्यूटर में प्रॉब्लम ना हो और क्रैशिंग भी ना हो।
तो गाइस यही एक छोटा सा जानकारी था। उम्मीद करता हूँ गाइस आपको दी गई जानकारी पसंद आई होंगी। मैं इसी तरह का गाइस टेक्नोलॉजी से रिलेटेड कंटेंट आप लोगों के लिए हमेशा लाते रहता हूँ। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आएंगे। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को ऑन करके ऑल पे क्लिक करें, क्योंकि गाइस मैं इसी तरह का कंटेंट आप लोगों के लिए हमेशा लाते रहता हूँ। तो गाइस अभी के लिए दीजिए इजाज़त, मैं मिलता हूँ आप लोगों के साथ में फिर से किसी और एक न्यू दिलचस्प वीडियो के साथ। तब तक के लिए गाइस गुड बाय।